असलाम लेकुम स्टूनेंट्स इस मायरा आमजद वेलकम टू जावेर पब्लिशर्स आज हम मैट्स बुक ग्रेड फाइफ प्लस में एडीशन का कंसेप्ट सीखने जा रहे हैं आज आपने बच्चे को जमा करना सिखाना है बच्चे को all together बच्चे को sum इन तमाम लवजों का मतलब समझाना है बच्चों को ये concept देना है कि जब हम चीजों को जमा करते हैं तो वो addition कहलाती है और जब हम चीजों को जमा करते हैं तो हमारे पास एक नया number आता है जब हम numbers को ज जमा करने का और एकठा करने का कंसेप्ट सिखाना है, तो चलते हैं आज के लेसन की तरफ, जी तो बच्चो, आज का हमारा टॉपिक है एड, जी, एडीशन का मतलब होता है, जमा करना, मतलब एकठा करना, एक साथ मिलाना, अच्छा, आप देखो, यहां पे लिखा वा, I can add things, बच्चो, क्या आप चीजों को जमा कर सकते हैं, अफकॉर्स कर सकते हैं, कैसे जमा करते हैं, मैं सिखाती हूँ, अगर आपके ममा ने आपको वन रुपी दिया, और आपके पापा ने आपको वन रुपी दिया, तो जब आपने उन दोनों को जमा किया, तो वो कितने बन गे टू रुपीज जी इसी तरह हमने यहाँ पे चीजों को जमा करना है जैसे देखो अगर आपके पास एकार है और आपके बड़े भाई के पास भी एकार है तो जब आप दोनों एक साथ खेलने लगते हो तो आप दोनों के पास कितने कार्ज हो जाती है टू ना तो आप दोनों कार्ज के साथ खेलते हो लेकिन अगर आप अलग लग खेलो तो आपको बस एक एक कार होती है लेकिन फिर सडनली आप कहते हो एकठे खेलते हैं एकठे मतलब दोनों मिल के खेलते हैं दोनों जमा होकर खेलते हैं, इसी तरह देखो one car थी and another car, one one car को हमने जब add किया, तो कितनी बन गए, all together, two cars, बिलकुल, इसी तरह three butterflies हैं, उसमें हम two butterflies को add करेंगे, तो कितनी बनेंगी, चलो, count करते हैं, आप अपने fingers पे भी count कर सकते हो, या यहां भी count कर सकते हो, चलो हम अपने three, three butterflies थे, अब आपने इसके अंदर two or add करनी है, यानिकि three के अंदर, दो count, दो numbers को और count करना है, one, two, three, four and five, कितनी बन गए, five, very good, इसी तरह बाल्स को count करते हैं, one, two, three, four, five, यहां पे five थी, आप लिख देंगे, उसके बार, one, two, three, four, यहां पे four हैं, यह भी आप लिख दें इकठा करके count करना है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, जमा कर दी न, तो यह कितनी हो गई, nine, अब देखो हमारे पस taps हैं, इनको भी count कर लेते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, कितने taps हैं, eight, यहां पे लिख देंगे eight taps, अब यहां पे कितने हैं, two, यहां पे लिख देंगे two, अब next picture में देख इकठे हुए हुए हैं, सारे इकठे नजर आ रहे हैं, तो अब इन इकठे taps को हम count करेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, तो यहां पे आपने ten लिख देना है, जी तो बचो इसी थरह आपने चीजों को जमा करना सीखना है, चीजों को जमा करना बहुत असान है, जैसे देखिए अब मेरे पास यह कितनी fingers है, three, और यह कितनी fingers है, two, लेकिन जब मैं इनको इस तरह से जमा करूंगी, तो यह कितनी बन जाएंगी, one, two, three, four, five, आपने इसी तरह अलग अलग चीजों को इकठा करके count करना है, इनको हम इस method को addition कहते हैं, क्या कहते हैं, addition, जमा करना, ठीके Dear Teachers, आप बच्चों को इसी तरह addition का concept सिखाएंगी, बच्चों के साथ आप activities पर फॉर्म कर सकती हैं, class के अंदर अपना ready available material इस्तमाल कर सकती हैं, bottle caps का इस्तमाल कर सकती हैं, page के उपर बहुत अच्छी pictures दी हुई हैं, जिसमें एक साइट पे, जिसमें पहले अलग अलग आप activities में अपना material इस्तमाल करके बच्चों के साथ addition की activities कर सकती हैं, एक बच्चे को तीन bottle caps देदें, एक और चार bottle caps देदें, उनको पहले खाएं कि वो इने अलग लग count करें, और फिर आप उन दूनों से bottle caps लेके जमा करके उनके सामने रख दें, और दोनों को one by one करें कि अब इनको count करके बताओ ये कितने हो गएं, इस तरह कि आप चुट-चुटी activities करवा सकती हैं, जिससे बच्चा addition की concept को अच्छे तरीके से समझ जाएगा, हमारे ये video lesson भी आपके लिए बहुत वाइदा मन साबित होगा, keep watching अपना बहुत सारा खयाल रखें और जुड़े र झाल